हेलो दोस्तों, welcome to easy investing. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और ग्लोबल ETF के बारे में, जिसका कि नाम है मिराए एसेट का नाइसी Fang+ etf. देखिए, आज ग्लोबल ETF में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली है, तो उस वजह से आज बात करेंगे कि जो लोग Fang+ etf में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं उन्हें क्या कुछ ध्यान में रखना चाहिए, और जो लोग फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं इस वाले ETF में उन्हें किन चीज़ों का ध्यान में रखना चाहिए, तो सारा कुछ समझेंगे। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, इस ETF में बात करने का जो मेन रीज़न है वो आज ये है कि देखिए आज ग्लोबल ETF में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली है, खास करके यूएसए मार्केट के ETF में। और आज के दो टॉप गेनर ETF यूएसए के मार्केट के ETF देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कि पहला जो कि S and P 500 top 50 ETF का है, जो कि मिराए एसेट की तरफ से आता है। हमने इसके बारे में आपको ऑलरेडी वीडियो शेयर कर दिया है दोपहर में। और यहाँ, यहाँ पर आज साढ़े बारह परसेंट की एक बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिली है, जो कि किसी भी इंडेक्स वाइज इतनी बड़ी तेज़ी एक दिन में पॉसिबल नहीं होती है। तो आज वॉल्यूम बेस की वजह से काफ़ी वॉल्यूम ज़्यादा था और यहाँ पर ट्रेडिंग की वजह से ग्लोबल ETF में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली है। और यहाँ पर Mafang etf भी देख सकते हैं, जो कि Fang+ etf जिसके बारे में आज बात कर रहे हैं, टॉप विनर की सूची में दूसरे नंबर पे यहाँ पर सबसे ज़्यादा तेज़ी शो कर रही है, सात परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी यहाँ भी रही है। तो मिराए एसेट का S and P five hundred top fifty, इसके बारे में तो हमने बात ही कर लिया है। अब बात करते हैं Mafang वाले के बारे में। तो Mafang वाले ETF में आज सात परसेंट की तेज़ी रिकॉर्ड हुई है, जो कि अगेन एक बहुत बड़ी तेज़ी थी। और इंडेक्स वाइज देखेंगे तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जिस ये जो ETF है Fang+ etf, तो जिस इंडेक्स को ये कवर करता है वो इंडेक्स आप अपने स्क्रीन में सामने देख रहे हैं। लास्ट ट्रेडिंग सेशन यहाँ पर आधे परसेंट की गिरावट थी फ्राइडे के दिन, पर देखिए आज मंडे के दिन ये ETF सात परसेंट की एक जोरदार तेज़ी दिखाया है। और यहाँ पर इंडेक्स में उतनी कुछ खास तेज़ी नहीं है, बल्कि गिरावट में ही बंद हुआ था लास्ट ट्रेडिंग सेशन। उसके बावजूद आज मार्केट में इतनी तेज़ी देखने को मिली है इस ETF में। और ये फुल एक तरह से आप कह सकते हैं कि ट्रेडिंग बेस्ड यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली है, वॉल्यूम बेस्ड तेज़ी है। यहाँ पर आप फंडामेंटली इस ETF में तेज़ी नहीं आई है, मतलब कि इसके जो इंडेक्स में स्टॉक है वहाँ पर कोई तेज़ी नहीं है, ना इंडेक्स में तेज़ी है। इस ETF में आज एक सात परसेंट की तेज़ी आई। बाकी जिन लोग को लग रहा होगा कि हो सकता है आज जो ये जो यूएसए के मार्केट के ETF में तेज़ी आई है वो इस वजह से आई है कि चाइना के मार्केट में आज तेज़ी आई होगी, तो ऐसा भी नहीं है। देखिए चाइना के मार्केट के इंडेक्स आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ भी आज कुछ खास तेज़ी नहीं थी, इनफैक्ट लाल निशान में ही बंद होते हुए देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर कुछ खास तेज़ी नहीं थी। शंघाई कंपोजिट सिर्फ आधे परसेंट की तेज़ी दिखाया है, बाकी हैंगसेंग देख सकते हैं लाल निशान में है। तो चाइना के मार्केट में भी कुछ खास तेज़ी नहीं थी। तो कुछ लोग को लग रहा होगा कि जो चाइना मार्केट में अभी हाल ही में यहाँ पर स्टिमुलस पैकेज जो अनाउंस हुआ है उसके चलते तेज़ी थी ग्लोबल ETF में, खास करके यूएसए के मार्केट के ETF में, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देख सकते हैं चाइना का मार्केट ऑलरेडी फ्लैट था और नेगेटिव भी था, तो इस वजह से यहाँ पर कोई भी इम्पैक्ट देखने को नहीं मिल रहा है। और देखिए यहाँ पर काफ़ी भाग भी चुका है ये ETF। एक हफ्ते का रिटर्न देखेंगे तो पंद्रह परसेंट का रिटर्न है, पर जिस इंडेक्स को ये कवर करता है उस इंडेक्स का अगर आप बीते एक हफ्ते का रिटर्न देखेंगे तो सिर्फ पाँच परसेंट का ही रिटर्न है।
और फिर अगर आप इसका एक महीने का रिटर्न पे नज़र डालेंगे तो 18 परसेंट के रिटर्न निकल के आते हैं इस वाले ETF के। पर जिस इंडेक्स को ये कवर करता है वहाँ पर देखने जाएंगे तो सिर्फ पाँच परसेंट के ही रिटर्न है। तो जिस वजह से यहाँ पर ये थोड़े प्रीमियम प्राइस पे ट्रेड हो रहे हैं। ये जो global market के ETF है, खास करके अब इस वीडियो में जो हम बात कर रहे हैं Fang+ etf में, तो देखिए अब दिक्कत किन लोग के लिए है? दिक्कत उन लोग के लिए नहीं है जो लोग ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, उनको तो फ़ायदा ही हो रहा है, इसमें एक अच्छी खासी तेज़ी रिकॉर्ड हो रही है, भले ही प्रीमियम प्राइस पे ट्रेड हो रहा है तो क्या हुआ, पर उनका तो एक तरह से फ़ायदा ही है जो लोग ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं। अब दिक्कत उन लोग के लिए है जिन लोग को अब यहाँ पर एवरेज करना है या फिर फ्रेश एंट्री लेनी है, फ्रेश बाइंग करनी है इस ETF में, तो उन लोग के लिए थोड़ा सा इशू है, क्योंकि आज जो सात परसेंट की एक तेज़ी आई है ना, वो इंडेक्स वाइज तेज़ी उतनी नहीं थी, पर यहाँ पर जो तेज़ी आई है वो उसके चलते यहाँ पर ये ETF थोड़ा सा प्रीमियम प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। और बाकी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर आप नज़र डालेंगे, जो कि मिराए एसेट की ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पर इस ETF का प्राइस अभी के टाइम पे जो इसकी रियल टाइम I N A V है वो आपको 103 के आसपास देखने को मिल रही है। तो जो इसकी रियल एन ए वी है वो एक सौ तीन रुपये है और ये ETF ट्रेड कर रहा है एक सौ बारह रुपये में। तो लगभग यहाँ पर कह सकते हैं आठ से दस परसेंट इसका ETF थोड़ा सा प्रीमियम प्राइस पे ट्रेड हो रहा है, आठ परसेंट कह सकते हैं। तो फ्रेश बायर्स इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, अगर आप इस ETF में फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं, इस तेज़ी को देख करके इस ETF में एंट्री बनाना चाहते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जो अभी इसकी एन ए वी आपने अभी देखी है उसका सिर्फ एक सौ तीन रुपये वहाँ पर शो कर रहा है मिराए एसेट की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और ये ETF एक सौ बारह पे है। तो थोड़ा सा प्रीमियम प्राइस पे ट्रेड हो रहे हैं ग्लोबल ETF। तो आप किसी भी ग्लोबल में global ETF में निवेश करने जा रहे हैं तो एक बार उसकी वेबसाइट पर जा करके, जिस भी ए एम सी का वो ETF है उसकी वेबसाइट पर जा कर के उसकी I N A भी जरूर चेक कर लीजिए, और उसके इंडेक्स में भी देख लीजिए कि जिस इंडेक्स को कवर करता है क्या वहाँ पर इतनी तेज़ी है या फिर नहीं है। बाकी ग्लोबल ETF में थोड़ा सा अभी प्राइसिंग का इशू चल रहा है, और जो इसका जो अगर आप फेयर प्राइस अगर जानना चाहें तो आप एक तरह से कह सकते हैं कि इस ETF का जो फेयर प्राइस है वो 103 104 के आसपास है। बाकी आज की मार्केट पे भी डिपेंड करेगा कि ये जो Fang+ इंडेक्स है वो आज कितनी तेज़ी दिखाता है आज, यानी तो इनकेस कल के दिन ये ETF एक सौ चार रुपये के आसपास वापस आ भी जाता है और वहाँ पर अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि देखिए तब भी ये जिस इंडेक्स को ये ETF कवर करता है वो 52 वीक हाई पर ही है। तो अगर आप 52 वीक हाई पर किसी ETF में निवेश करना चाहते हैं तो फिर वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अदरवाइज़ 52 वीक हाई पर किसी भी ETF को बाय करना वो थोड़ा सा सही नहीं समझा जाता है, क्योंकि गिरावट हुई तो फिर आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है, फिर चाहे वो आपने swing trading के लिए पोजीशन बनाई हो या फिर आपने लॉन्ग टर्म के लिए। खैर लॉन्ग टर्म के लिए तो दिक्कत नहीं है। और वहीं अगर बात करें जो लोग ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो देखिए उनका तो फ़ायदा ही हो रहा है, हो सकता है कल और उछाला जाए।
तो उनके लिए तो अच्छी बात है। बाकी आप चाहें तो इतनी बड़ी तेज़ी आ गई है तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं और इनकेस वापस नीचे आएगा तो आप उसे रीइन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से भी चीज़ें कर सकते हैं। तो ये वो अपडेट था जो हम आपके साथ शेयर करना चाहते थे। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और ऐसे वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।